गुड मॉर्निंग दोस्तों दोस्तों मैं हूँ ज्ञानेंद्र सिंह, स्वागत है आपके अपने चैनल Gyan Tutorial में। दोस्तों आज हम देखेंगे भारत के कुछ प्रसिद्ध खिलाड़ी वो किस खेल से बिलोंग करते हैं और किस राज्य से हैं। क्योंकि पेपर में बहुत बार क्वेश्चंस कुछ ऐसे पूछे जाते हैं कि ये पर्टिकुलर खिलाड़ी किस राज्य से बिलोंग करता है या किस शहर से बिलोंग करता है या किसी पर्टिकुलर खिलाड़ी का कौन सा गेम है। तो आज हम इसे संबंधित एक लेक्चर देखेंगे जिसमें हम खिलाड़ियों के नाम देखेंगे, उनसे संबंधित राज्य या शहर देखेंगे और ये किस खेल से हैं ये चीज़ देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले खिलाड़ी हैं बजरंग पूनिया। बजरंग पूनिया हैं हरियाणा के झज्जर जिले से, जो कि एक पहलवान है। अगले खिलाड़ी हैं स्वप्ना बर्मन। स्वप्ना बर्मन पश्चिम बंगाल की जलपाईगुड़ी से हैं, जो कि एक हेप्टा एथलीट है। इसके बाद देखते हैं जिनसन जॉनसन, जो कि एक धावक हैं, बहुत अच्छे धावक हैं। अभी इन्होंने बहुत सारे मेडल्स भी जीते थे, जो कि केरल के कोझिकोड से हैं और ये एक धावक हैं। अगले खिलाड़ी हैं दुती चंद। इनका नाम तो आप लोगों ने बहुत सुना ही होगा, अभी लेटेस्ट मीडिया में भी है ये। इन्होंने अभी मेडल्स भी जीते हैं। ये हैं ओडिशा की जाजपुर से और ये भी एक धावक है। अभी यूनिवर्सिटी लेवल में इन्होंने जीता है, मेडल भी जीता है, तो आप इनको अच्छे से याद कर लें कि ये एक ओडिशा के खिलाड़ी हैं, ओडिशा के जाजपुर से हैं। अगले खिलाड़ी हैं सुशील कुमार। इनका नाम भला कौन नहीं जानता होगा। ये एक पहलवान है जो कि दिल्ली के बपरोला से हैं। ये एक पहलवान हैं जो दिल्ली के बपरोला से हैं। अगले खिलाड़ी हैं जीतू राय। ये भी एक बहुत फेमस शूटर हैं जो कि उत्तर प्रदेश के लखनऊ से हैं। कहाँ से? उत्तर प्रदेश के लखनऊ जिले से हैं। अगली सुप्रसिद्ध खिलाड़ी हैं, नाम सुना ही होगा आप लोगों ने, ढींग एक्सप्रेस हिमा दास। हिमा दास असम की खिलाड़ी हैं और ये ढींग की हैं, इसलिए इनका नाम भी है ढींग एक्सप्रेस। और ये एक धावक है। अभी इन्होंने पाँच गोल्ड मेडल जीते हैं डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस में, तो ये भी बहुत मीडिया में थी, तो आप इनको बहुत अच्छी तरह से याद कर लें। अगली खिलाड़ी हैं साक्षी मलिक। साक्षी मलिक का नाम भला कौन नहीं जानता होगा। ये हरियाणा के रोहतक से हैं और एक पहलवान है। कहाँ से हैं? हरियाणा के रोहतक से और एक पहलवान है। अभी कुछ टाइम पहले इन्होंने भी मेडल जीता था, तो ये भी एक प्रसिद्ध खिलाड़ी है, इनको अच्छे तरह से याद कर लीजिएगा। अगले खिलाड़ी हैं पी वी सिंधु, जो कि एक बहुत अच्छी बैडमिंटन प्लेयर हैं। इंडिया में इस समय इनकी टॉप में काउंटिंग होती है और ये आंध्र प्रदेश के हैदराबाद से हैं। कहाँ से हैं? आंध्र प्रदेश के हैदराबाद से, और इनका बैडमिंटन गेम है। अगले खिलाड़ी हैं साइना नेहवाल।
ये भी फ़ेमस ही खिलाड़ी हैं, जो कि हरियाणा के हिसार से हैं। कहाँ से हैं? हरियाणा के हिसार से। और ये दो, ये भी बैडमिंटन प्लेयर हैं। तो पीवी सिंधु और साइना नेहवाल दो की दोनों बैडमिंटन प्लेयर हैं। इसके बाद सानिया मिर्ज़ा टेनिस एंड सनी के नाम से फ़ेमस थी, इनको भला कौन नहीं जानेगा। ये है महाराष्ट्र के मुंबई से और इनका स्पोर्ट्स है टेनिस। अगली खिलाड़ी हैं गीता फोगाट। यस, कुश्ती में अपना लोहा मनवाने वाली गीता फोगाट, जो कि हरियाणा के भिवानी से हैं। कहाँ से हैं? हरियाणा के भिवानी से। और इनका स्पोर्ट्स है कुश्ती। अगला नाम सुना ही होगा आप लोगों ने, उड़न परी पीटी उषा, जो कि केरल के कोझिकोड से हैं। इनको हम उड़न परी के नाम से भी जानते हैं और ये धावक हैं, बहुत अच्छी रेसर हैं ये। अगले खिलाड़ी हैं मिल्खा सिंह, इनको भी वाला कौन नहीं जानता होगा। मिल्खा सिंह पाकिस्तान के गोविंदपुरा प्रांत के थे, लेकिन अभी फ़िलहाल इनका निवास इंडिया में है और ये एक धावक है। अगले खिलाड़ी हैं दीपी दीप दीपा कर्माकर, जो कि त्रिपुरा के अगरतला से हैं और ये जिम्नानिस्ट के प्लेयर हैं। तो दीपक कर्माकर का भी नाम बहुत ज़्यादा फ़ेमस रहा है अभी। इन्होंने हालाँकि कुछ दिन पहले अभी जो गेम्स हुए थे उसमें गोल्ड मेडल तो नहीं, लेकिन फोर्थ पोजीशन तक पहुँच पाई थी। तो दीपक कर्माकर जिम्नानिस्ट से हैं, जो कि त्रिपुरा के अगरतला की हैं। अगले खिलाड़ी हैं अभिनव बिंद्रा, बहुत अच्छे निशानेबाज हैं। ये हैं उत्तराखंड के देहरादून से। कहाँ से हैं? उत्तराखंड के देहरादून से। अगली खिलाड़ी हैं एमसी मेरी कॉम, ये मणिपुर की इम्फॉल की हैं, मणिपुर के इम्फॉल ज़िले की हैं और इनका स्पोर्ट्स है मुक्केबाजी। अगली खिलाड़ी हैं कृष्णा पूनिया, ये हरियाणा के अग्रोहा से हैं और ये डिस्कस थ्रोअर हैं। अगली खिलाड़ी अंजू बीबी जॉर्ज, जो कि केरल के चंगनसेरी से हैं और ये एथलीट हैं। अगले खिलाड़ी हैं महिला क्रिकेटर मिताली राज, जो कि राजस्थान के जोधपुर जिले की हैं और ये क्रिकेटर हैं, महिला क्रिकेटर हैं। अगले खिलाड़ी फिर से वही फ़ेमस खिलाड़ी आई कर्णम मल्लेश्वरी, ये आंध्र प्रदेश के आमडाला वलस से हैं, जो कि एक भारोत्तोलक है। अगले खिलाड़ी हैं अंजलि भागवत, जो कि महाराष्ट्र के मुंबई से हैं और ये निशानेबाज हैं। अगले खिलाड़ी सीमा अंतिल, ये सोनीपत हरियाणा की हैं, ये भी डिस्कस थ्रोअर हैं। अगले खिलाड़ी फिर से वही फ़ेमस गगन नारंग, जो कि तमिलनाडु के चेन्नई के हैं और ये भी एक बहुत अच्छे निशानेबाज हैं, बहुत अच्छे निशानेबाज हैं ये गगन नारंग।
अगले खिलाड़ी हैं विकास कृष्णन। विकास कृष्णन हरियाणा के हिसार के हैं और इनका स्पोर्ट्स है मुक्केबाजी। अगले खिलाड़ी हैं मणिका बत्रा, दिल्ली की हैं, टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं, नरैना बिहार की हैं। तो कहाँ की हैं ये? दिल्ली की नरैना बिहार की हैं, जो कि टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं, टीटी खेलती हैं। अगली खिलाड़ी हैं हीना सिंधु, ये भी फ़ेमस खिलाड़ी हैं, निशानेबाज हैं, जो कि पंजाब के लुधियाना से हैं। कहाँ से हैं? पंजाब के लुधियाना से। अगली खिलाड़ी हैं मनु भाकर, इनका नाम भी आप लोगों ने सुना ही होगा, अभी कुछ दिन पहले इन्होंने मेडल जीता था यूथ ओलंपिक में। ये हरियाणा की झाझर की है और ये निशानेबाज है। अगले खिलाड़ी हैं संगीता चानू, जो कि काकचिंग मणिपुर से हैं और ये भारोत्तोलक है। फिर अगले खिलाड़ी हैं मीराबाई चानू, ये मणिपुर की इम्फॉल की हैं और ये भी भारोत्तोलक है। अगली खिलाड़ी हैं श्रेयसी सिंह, जो कि जमुई बिहार की हैं और ये एक निशानेबाज है। अगले खिलाड़ी हैं विने विनेश फोगाट, कुश्ती की महान खिलाड़ी हैं ये। ये हरियाणा के बलाली की हैं, जो कि कुश्ती इनका स्पोर्ट्स है। अगले खिलाड़ी हैं अनिस भनवाला, जो कि करनाल हरियाणा से हैं और ये भी निशानेबाज हैं। अगले खिलाड़ी हैं नीरज चोपड़ा, ये भी बहुत फ़ेमस खिलाड़ी हैं, ये हरियाणा के पानीपत से हैं और एथलेटिक्स इनका स्पोर्ट्स है। अगले खिलाड़ी हैं विश्वनाथ आनंद, यस, शतरंज के मास्टर, जो कि तमिलनाडु के मायलाथुदुरई शहर से हैं और इनका स्पोर्ट्स है शतरंज। अगले खिलाड़ी हैं आर प्रज्ञानंदा, जो कि तमिलनाडु के चेन्नई के हैं और ये भी शतरंज खेलते हैं। अगले खिलाड़ी बैडमिंटन के फ़ेमस खिलाड़ी हैं किदाम्बी श्रीकांत, ये मायलादुथुरई तमिलनाडु से हैं और ये बैडमिंटन के बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं। अगले खिलाड़ी हैं सीमा पूनिया। सीमा पूनिया सोनीपत हरियाणा की हैं, डिस्कस थ्रोवर हैं। इसके बाद ऋषभ पंत, ऋषभ पंत हैं उत्तराखंड के रुड़की से और ये क्रिकेटर हैं, विकेट कीपर क्रिकेटर हैं। अगले खिलाड़ी हैं महेंद्र सिंह धोनी, बहुत अच्छे सभी लोग जानते होंगे, क्रिकेटर हैं बहुत अच्छे और क्रिकेट के अभी कुछ दिन पहले तक कप्तान भी थे। ये झारखंड के रांची से हैं। कहाँ से हैं? रांची से। और लास्ट हैं बाईचुंग भूटिया, जो कि फुटबॉल के बहुत ही फ़ेमस खिलाड़ी हैं, ये सिक्किम से हैं, टिनकीतम शहर से हैं ये और ये एक फुटबॉल के बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं।
तो ये सभी खिलाड़ियों की लिस्ट है, इनमें से वे खिलाड़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं जो महिला एथलीट हैं, मोस्ट ऑफ कुश्ती की हैं, शूटर हैं, धावक हैं और पहलवान हैं। इनके या तो शहर पूछे जाते हैं या स्टेट या फिर ये किस खेल से बिलोंग करते हैं। तो इनमें से जो इम्पोर्टेंट आपको लगे कि ये पेपर में बहुत ज़्यादा बार पूछा जा सकता है या पूछा गया है, तो उन खिलाड़ियों को आप एक बार अच्छे से रिवाइज कर लें। और आपके लिए क्वेश्चन है, विनेश फोगाट ये कुश्ती की खिलाड़ी हैं, आपको बताना है कि ये किस स्टेट की है। तो आपको इसका आंसर हमें कमेंट्स के माध्यम से देना। ओके, धन्यवाद।